Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे से होंगे। तो आज कुछ न्यू से टिप फिर से शेयर कर रही हूँ आपके साथ। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि गर्मियाँ स्टार्ट हो ही चुकी हैं और चींटियों का आना भी शुरू इसी सीज़न में हो जाता है। हम चाहे कोई भी मीठा रख लें घर में या चीनी इस तरीके से हम रखते हैं तो उसमें भी चींटियाँ बहुत जल्दी हो जाती हैं। और चींटी होने के बाद हम इसको चाहे जितना भी साफ़ कर ले या अच्छे से साफ़ नहीं हो पाती और फिर हम इसे यूज़ नहीं कर पाते। तो इसमें चींटियाँ ना हो उसके लिए बहुत ही अच्छा एक टिप शेयर कर रही हूँ। चार पांच आपको लौंग लेनी है और इस चीनी में डाल देनी है। आप ट्राई करके देखिएगा ज़रूर। मैं हमेशा इसी को यूज़ करती हूँ। मेरी चीनी में कभी भी चींटियाँ नहीं होती हैं। ज़्यादा आपको शक्कर को स्टोर कर कर रखना है तो आप ज़्यादा लौंग डाल दीजिए। जितना भी बड़ा कंटेनर है आप उसमें लौंग डाल के रखिए। आप खुद देखिएगा आपकी चीनी में कभी भी चींटियाँ नहीं होंगी। तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, हम अपने घर में जैसे कि शहद वगैरह यूज़ करते हैं ना, लेकिन इसको जब हम निकालते हैं ना तो काफ़ी सारा शहद चम्मच में ही लगा रह जाता है इस तरीके से। अभी आप देखिए, और फिर हमें इसको क्या है हाथ से क्लीन करना पड़ता है, जो फिर हमें फिर मैसी मैसी सा लगता है। तो इसके लिए ऐसा ना हो, मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी टिप शेयर कर रही हूँ कि जब भी आप चम्मच से शहद को निकालेंगे तो आपका शहद बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा, ना ही आपको इस तरीके से हाथ से क्लीन करना पड़ेगा। इसके लिए आपको क्या करना है चलिए वो देख लेते हैं। पहले मैं यहाँ पे दूसरा वाला स्पून ले लेती हूँ, क्योंकि उसमें तो शहद लग चुका था, हमने हाथ भी लगा दिया तो वापस से हम इसमें डालेंगे नहीं। तो यहाँ मैंने एक साफ़ स्पून ले लिया है और अभी हमने इस पर क्या करना है, आपको लेना है कुकिंग ऑयल। तो यहाँ पे रिफाइंड तेल का हम यूज़ कर रहे हैं। थोड़ा सा एक बूंद ही लेना है आपको, उस तरीके से आपको चम्मच में आगे पीछे दोनों तरफ लगा देना है। और अभी आप देखिएगा जब आप इस चम्मच से शहद को निकालेंगे तो आपका चम्मच बिल्कुल एकदम से क्लीन हो जाएगा शहद को निकालने के बाद। अभी आप देख रहे होंगे, मैं रिज़ल्ट आपको सामने ही दिखा रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल भी इसमें शहद चिपका नहीं रह जाएगा और आपका शहद बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से क्लीन हो जा रहा है हमारा चम्मच। तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, जब भी आप शहद निकालें तो उसमें एक बूंद थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और फिर आप उसको यूज़ कीजिए। एक बार चम्मच को आप चार पांच बार यूज़ कर सकते हैं। अभी आप देखिए मैंने तीन चार बार यूज़ करके दिखा दिया है आपको, और उसमें शहद बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा इस तरीके से अगर आप यूज़ करेंगे। तो सिर्फ आपको एक बूंद तेल लगाना है, इससे ज़्यादा नहीं लगाना है। और रिफाइंड तेल ही आपको यहाँ पे यूज़ करना है, सरसों का तेल आपको यहाँ पे यूज़ नहीं करना है। और इस तरीके से आप जब भी आप शहद निकालिएगा तो ये ट्रिक ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। पसंद आया हो तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। फ्रेंड, इस तरीके से फॉर्म जो आती है ना हमारे घर में अक्सर कपड़ों में लगी हुई, या तो हम इसे वेस्ट करके फेंक देते हैं या फिर ये हमारे घर में ऐसे ही पड़ी रहती है, हम इसका यूज़ नहीं करते हैं बिल्कुल भी। तो अभी मैं आपको उसका बहुत ही अच्छा यूज़ करने वाली हूँ घर पे, किस तरीके से हम इसका यूज़ करेंगे चलिए वो मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैंने जितना पार्ट इसका लेना था उसको मैंने कैंची से काट के अलग कर लिया। और इस तरीके से जैसे कि हम कॉर्न वगैरह बनाते हैं ना मेहंदी का या फिर किसी और का, जैसे पेपर का, तो उस तरीके से हमें इसका कॉर्न बना लेना है।
बहुत ही आसान है बनाना, आप बहुत इजीली बना पाएंगे इसे, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और अभी हमने यहाँ पे इसे क्या करना है, सेलो टेप की मदद से हम इसको चिपका देंगे। तो अभी मैं इसमें टेप लगा देती हूँ ताकि अच्छे से चिपक जाए, निकले ना बार बार। तो ये देखिए इस तरीके से हमने एक लंबा सा टेप यहाँ से ऊपर से लेके नीचे तक पूरा लगा देना है। अभी हम यहाँ पे कैंची को काट दे रहे हैं, एक्स्ट्रा जो टेप है उसको हमने काट कर अलग कर दिया है। तो ये हमारा एक तरीके से कॉर्न बनकर तैयार हो गया। अभी हम इसका कहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। पहले जो टेप नीचे निकला हुआ था उसको हम चिपका देते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि हम अपने घर में कैंची वगैरह अपनी सिलाई में यूज़ तो करते ही हैं और यहाँ वहाँ रख के भूल जाते हैं, जो बच्चों के अगर हाथ लग जाए तो बच्चों के लिए बिल्कुल भी सेफ़ नहीं रहती हैं। तो इस तरीके से आप फोम का कवर बना के कैंची को उस तरीके से कवर करके रख सकते हैं जो बच्चों की नज़र में भी नहीं आएगी और वो भी इस तरीके से कैंची वगैरह से सेफ़ रहेंगे। और दूसरी बात तो आपको यहाँ पे इसका यूज़ एक ये भी है, जैसे कि हम कैंची वगैरह उठाते हैं, कभी हमारे हाथ से इस तरीके से छूट जाती है, तो ये कवर हमने फोम का बनाया है, मोटी वाली फोम है ये। तो अगर कैंची आपके हाथ से गिर भी जाती है ना तो कैंची को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। कई बार ऐसा होता है कि हम कैंची उठाएं और हाथ से छूट जाए ना तो उसकी नोक वगैरह जो होती है पूरी तरह से ख़राब हो जाती है। तो आप इस तरीके से आपके घर में भी फॉर्म वगैरह पड़ी हो तो उसका कवर बना के यूज़ कीजिए, इससे आपकी कैंची भी सेफ़ रहेगी और घर में बच्चे भी। तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, एक और मैं आपको उसके साथ टिप शेयर कर रही हूँ कि जो फॉर्म है हम इसका एक और यूज़ करने वाले हैं कि कहाँ पर, वो देख लेते हैं। तो पहले हमें जितना फॉर्म चाहिए हमने उसको काट कर अलग कर लेना है। अभी हम इसको क्या करेंगे, डबल फोल्ड करेंगे। यहाँ पर आप कोई स्टेपलर भी लगा सकते हैं ताकि ये सेट हो जाए। तो यहाँ मैं थोड़ा सा सेलो टेप ले लेती हूँ और इसको हमने डबल फोल्ड करके इस तरीके से लगा देना है ताकि ये चिपक जाए आपस में। और ये थोड़ा मोटा हो गया, अभी हमने इसको डबल फोल्ड कर दिया। और अभी हमने एक को सेलो टेप लिया, उसको ऐसे डबल फोल्ड करके पीछे की तरफ इसको चिपका देंगे। और अभी हम चलिए इसको चिपका लेते हैं। कहाँ पर हम लगा रहे हैं इसको, जैसे कि हमारे घर में ड्रेसिंग टेबल वगैरह होता है, मिरर वगैरह के पास जहाँ पे हम अक्सर तैयार होते हैं ना, तो वहाँ पर आप इस तरीके से इसको चिपका दीजिए। और जितनी भी हमारे घर में सेफ्टी पिन वगैरह होती हैं, जो पिन्स वगैरह हम यूज़ करते हैं, उसको आप यहाँ पे बहुत ईजीली लगा सकते हैं, पिन कर सकते हैं। जैसे कि आपको अचानक ज़रूरत हो तो तुरंत आपको ये मिल जाए, क्योंकि हम यहाँ वहाँ रख के भूल जाते हैं और फिर हम, हम ज़रूरत होती है ना जब हमें, तो फिर हमें ये टाइम से मिलती नहीं है। तो आप इस टिप को भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। सभी के घर में इस तरीके की फॉर्म पड़ी ही रहती है, लेकिन हम इनका यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो I hope आपके लिए ये टिप बहुत काम आएगी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम अपने घर में मिक्सी वगैरह तो कई कामों में यूज़ करते हैं और समय समय पे थोड़ी बहुत इनकी क्लीनिंग कर लेते हैं।
लेकिन जल्दबाजी में हम इतने अच्छे से क्लीनिंग नहीं कर पाते हैं कि हमारी जो मिक्सी है बहुत अच्छी तरह से चमक जाए। तो हफ़्ते में एक बार तो इस तरीके से हमें क्लीनिंग ज़रूर ही करनी चाहिए ताकि जितनी भी एक्स्ट्रा गंदगी जो उसमें लगी रहती है, वो भी हम फ्री टाइम में अच्छे से साफ़ करके निकाल दें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मैंने यहाँ पे झाड़ू की सीख का यूज़ किया है। जैसे कि सीखों वाली जो झाड़ू होती है ना, उसको आपको ले लेना है और एक छोटा सा ले लेना है कॉटन का कपड़ा। और सीख के ऊपर इस तरीके से आपको लगा देना है, जैसे कि मैंने लगाया है और एक हमने रबर बैंड लिया है और रबर बैंड को हम अच्छे से इसे टाइटली लगा देंगे ताकि ये कपड़ा अपनी जगह से खिसके नहीं। तो अभी हम इसको क्लीन करने के लिए कर रहे हैं कोलगेट का यूज़, आप पेप्सोडेंट भी यूज़ कर सकते हैं। कपड़े को हमने हल्का सा गीला किया हुआ था ताकि इसको अंदर जो गंदगी लगी हुई है उसको क्लीनिंग करने में हमें थोड़ी आसानी हो और उसकी हेल्प से जो अंदर इतनी ज़्यादा गंदगी वगैरह जम जाती है, जब भी हम मिक्सर ग्राइंडर में कुछ भी सामान वगैरह पीसते हैं ना तो ये कुछ ना कुछ नीचे इसमें गिरता ही रहता है जो हम जल्दबाजी में साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो इस तरीके से जब भी आप फ्री टाइम मिले आपको तो इस तरीके से मिक्सी की क्लीनिंग ज़रूर करें ताकि ये भी अच्छे से चमकती हुई आपके किचन में नज़र आए। तो इसको हमने क्या करा है, सीखों की हेल्प से इस तरीके से पहले हमने पेप्सोडेंट से कोलगेट से साफ़ कर लिया, फिर एक कॉटन ले ली और जितने भी एक्स्ट्रा पानी वगैरह जो भी था अंदर, कोलगेट वगैरह था, उसको हमने कॉटन की हेल्प से क्लीन कर दिया। अभी आप देख रहे हैं कि अंदर पहले कितनी गंदगी थी जो अच्छे से साफ़ हो चुकी है। तो अभी हमने क्या किया, यहाँ पे ले लिया फिर से थोड़ा सा कोलगेट ब्रश में और जो बगल में जितना बगल में जो गंदगी वगैरह जमी हुई थी तो थोड़ी बहुत भी जो भी लगी हुई है ना तो वो भी हम अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। जब मिक्सी को हमने थोड़ा बहुत क्लीन किया है तो उसे पूरी ही चमका लेते हैं। तो इसके लिए हमने थोड़ा सा कोलगेट ले लिया, उसमें लगा लिया थोड़ा सा पानी और इस तरीके से हमें सब जगह थोड़ा थोड़ा सा रगड़ देना है। जहाँ पे भी जो भी गंदगी लगी है वहाँ पे अच्छे से इसे रब कर देना है। पानी आपको ज़्यादा नहीं लगाना है हल्का हल्का ही लगाना है ताकि मिक्सी में पानी अंदर ना जाए। ये बात का आपको अच्छे से याद रखना है, सिर्फ हल्का हल्का ही लगाना है आपको। और फिर मैंने सीख ले ली और उसमें थोड़ी सी कॉटन लगाई। जितने भी इसमें जो एरिए थे ना खुले हुए थे, अंदर जो गंदगी जम जाती है, धूल वगैरह बैठती रहती है, तो कॉटन की हेल्प से हम अंदर डाल के इसको हमने सूखा ही रखा है, गीला नहीं लिया है। क्योंकि अंदर मोटर वगैरह होती है तो आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है अंदर की तरफ, सिर्फ सूखा ही ये कॉटन से इस तरीके से क्लीन कर लेना। अभी आप देखिएगा कितनी सारी गंदगी अंदर से इसमें भी निकल आई है। तो इस तरीके से मिक्सर का हर एक कॉर्नर हम क्लीन कर लेंगे। इस सीख की हेल्प से बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है मिक्सी की, जितने भी कोने हैं बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो इसी तरीके से कॉटन की हेल्प से जितने भी अंदर की गैप जो आपको नज़र आ रहे हैं उस तरीके से आप वहाँ पे भी अच्छे से क्लीनिंग कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ कर रही हूँ, आप देख रहे हैं कितनी सारी गंदगी अंदर से भी निकल के आ गई है इसमें। और आप देख ही रहे होंगे कि मिक्सी हमारी धीरे धीरे कितनी चमकने लगी है। तो बहुत ही अच्छे से हमने इसकी क्लीनिंग कर ली है। फिर एक कपड़ा लेंगे और कपड़े को हल्का सा गीला करेंगे और फिर सारी मिक्सी को हम पोंछ देंगे ताकि हमने इसमें जो एक्स्ट्रा कोलगेट वगैरह जो लगाया है, इसे क्लीनिंग करी है, वो अच्छे से हम इसे साफ़ कर देंगे। तो इस प्लग को भी हमने साफ़ कर लिया और गीले कपड़े से फिर एक बार फिर से हमने मिक्सी को पोंछ लिया ताकि इसमें एक्स्ट्रा जो कोलगेट वगैरह लगा हुआ था वो भी अच्छे से साफ़ हो जाए।
तो फ्रेंड्स, सारी kitchen की तो हम सफाई करते ही रहते हैं, लेकिन मिक्सी पे जल्दबाजी में ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि हम इसमें मसाले वगैरह तो पहुँच लेते हैं और जल्दबाजी में हल्का हल्का कपड़ा मार देते हैं और वो हमारी क्लीनिंग हो जाती है। लेकिन हफ्ते में एक बार इस तरीके से मिक्सी को ज़रूर क्लीन करें ताकि वो भी आपके kitchen में चमकती हुई नज़र आए, क्योंकि हर एक चीज़ हमारे kitchen में क्लीन ज़रूर नज़र आनी चाहिए, तभी हमारा kitchen में मन लगता है काम करने के लिए। अगर हमारी kitchen ही साफ़ सुथरा नहीं होगी, जहाँ सामान हम यहाँ यूज़ करते हैं वो ही अच्छे से क्लीन नहीं होगा तो हमारा मन भी नहीं लगता है फिर kitchen में उतने अच्छे से काम करने का। और ऐसे ही गंदी पड़ी रहे देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। अभी आप देख रहे हो पहले मिक्सी की हालत क्या थी और अभी ये कितने अच्छे से चमक चुकी है, बगल में आपको नज़र आ ही रहा होगा। तो इसकी डोरी में भी हम थोड़ा सा कोलगेट लगाएंगे कपड़े में और अच्छे से इसको भी क्लीन कर लेंगे। इसके ऊपर भी पीलापन सा आ जाता है, धूल वगैरह बैठती रहती है ना, तो ये भी गंदी हो जाती है, तो उसको भी हम क्लीन कर लेंगे। और प्लग में भी हम थोड़ा सा ब्रश लेंगे और ब्रश में लाएंगे थोड़ा सा कोलगेट और इसको भी अच्छे से हम रब करेंगे ब्रश से और इसको भी हमें अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो आप देख चुके होंगे कि मैंने कितने अच्छे से एक एक कोने से मिक्सर को साफ़ कर लिया और अब ये कहीं से भी गंदा आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से हमने मिक्सी को चमका दिया सिर्फ एक कोलगेट की मदद से। ना ही हमने यहाँ कोई सर्फ यूज़ किया, ना साबुन यूज़ किया, और थोड़े से कोलगेट से हमने मिक्सी को कितने अच्छे से क्लीन कर लिया और बहुत ही कम समय में कोलगेट से आप मिक्सी को इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ ज़्यादातर मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता ही है, प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।